कि नन्या स्चिंत यन्तों माम ये जना परियुपास्ते देशाम नित्या अभियुक्ताम योगक्षिमम वहां मेहम नमस्कार इसी पवित्र गीता वचन के साथ स्वामी समर्थ जी ने अपने शिश्चों को आशिर्वात दिया है नमस्ते विद इस हिम फ्रम भगवद गीता स्वामी समर्थ जी स्वामी समर्थ जी का अगवन अक्कल कोट ग्राम में 1856 में हुआ था और इसके पश्चाद बावी स्वर्ष स्वामी जी का यहां पर निवास रहा काफी लोगों ने मुझसे आग्र हख किया था कि गुरू परँपरा के विशय में थोड़ा आप बताएं ताकि हम समझब पायेंगी क्या हमारी गुरु परंपरा है क्या हमारा पूरा जो जो गुरुं की जो श्रुंक्र जो आप सब्सक्राइब किस udah कर से यह क्या आम उसको ठीक्स समझ पाये। Many people had suggested to me that they would want to learn more about the Guru lineage of Akkal Kod, of Shivapuri, of Agnihotra itself, so as to understand better the whole background from where this whole message, this whole movement started. This here is an idol of Sri Swami Samartha Maharaj, who arrived in the town of Akkal Kod in the year 1856, and from there till his Samadhi, in the year 1878, he stayed in Akkal Kod and gave spiritual guidance and blessings to thousands and thousands of people from all over the world, literally. उनके अकल Kod Gram में 22 सवर्षे के अपने निवास के काल में स्वामी जी ने असंखे लोगों को दर्शन दिया, अध्यात्विक मार्गे दर्शन दिया, और अपने भक्तों को अशिरवाद देकर उनका जीवन परिपूर्ण करने की और उनको अग्रेसर किया, उनके अवतार समाप्ती के पूर्व, अकल कोट के एक शिवा मंदिर में उस शिवालिंग पर स्वामी जी ने एक भव्य यद्ने का आयोजन किया, और स्वयम अपने हातों से वहाँ पर उन्होंने उस शिवलेंग पर यद्नी किया और उन्होंने उसके माध्यम से दर्शाया कि आने वाला काल जो है अगनी उपासना का अगनी सेवा का अगनी होतर का काल होने वाला है ऐसा दर्शन उन्होंने अपने जीवन काल में ही दिया थ Swamiji himself, before taking Samadhi, had conducted Yadhnya in one of the very popular Shiva temples in Akkal Kod, wherein he organized and arranged a lot of cow dung and various other Yadhnya equipment on the Shiva idol itself and performed this Yadhnya there and then basically he was depicting the coming times of Agnihotra and the global spread of Agnihotra from this holy town of Akkal Kod. Swamiji initiated a group lineage in his own name to spread far and wide a message of healing, a message of wisdom, a message of freedom and happiness to the entire mankind. Swamiji ने अपने अवतार काल में एक अनाज्य अविच्छन गुरु पीठ की स्थापना की थी अकल Kod में और उनकी आदनिया ऐसी थी कि यावच्चंदर दिवा करो जब तक सूरज चांदर रहेगा तब तक लोक कल्यान के लिए इस गुरु पीठ के माद्यम से वैश्विक कारे चालू रहना चाहिए, उसके माद्यम से धर्मकारे होना चाहिए और उसी के पीठ के गुरु पीठ क माद्यम से कि विश्वक को कल्यान कारी, विश्वक में सरो जीवों को अनन्दी सुख में जीवन, अरोग्यपूर्ण जीवन जीने का एक संदेश इस गुरु पीठ के माद्यम से दिया जाए, ऐसी उन्होंने आध्या की थी और इसी इच्छा को उन्होंने अपने Shrima Sadguru, Shri Bada Pa Marajji के सामने रका था, Swamiji had expressed his will, his wishes that he wanted to create a lineage of gurus which would work for generations to come to spread the word of a happy, fulfilled and holistic, healthy life for every being on the planet and keep working generation after generation to make sure that the message of dharma, the message of पुरी जलेए पिस्थरा आफेडिक झालएग करदे जडिए जैंग अवाड़ केम आफे इस मेंएंग, पूरी एगुरू इदिए गुर। फिस्थरीब बादपा महराज। यहत्ते है इन से एग जापते हैं इनलीज इनलीजि़। घर से घर्क्ल। एड़ है कि बादपा महर फिर भी प्र마राजी बालब आप्पा महराजी जी जी विक भी जी केंगे फिर धाने हवेरी कर नटकास जी बार्णाट जी जी रहें गिवारी जी स्वेमत शुज वाण राज पूर प्ट्रूर जी जी इसकाने हैं रही ज़ोरी प्रेटिशन गुड़े लुटीशन और आपका देए लुटीशन आपका लुटीशन नेयुट और इंडीन विम्हें आपका फोटा आपका नज़र आरा है तोड़ा लाइट जयुटाना नहीं आपका नाज़र नहीं होगा। लेकिन बारपा माराजी करनाटक के हावेरी गाम से आते हैं और कई वर्ष उन्होंने स्वामी समर्थ जी की सेवा यहां पे अक्कल कोड में रहकर की और इस काल के दौरान स्वामी समर्थ जी ने उनको गुरू पीट स्थाफन करने के आद्निया दी और सारे निजवस्तु जो एक मुकी रुद्राक्ष हो या हाथ की उनकी जो एक अंगुठी हो चत्र हो कमंडल हो दंड हो यह सारा उनको दे कर उनको अधिष्टित बना किया और गुश गूरुपरंपरा को स्थापित कर इस अनाद्य अविच्छिन गूरुपीट को स्थापित कर यावच चंद्र दिवाकरों धर्मकारे के लिए उनको प्रेरित किया तो स्वामी समर्थ जी के आवतार समाप्थी के पस्चाद वोने इस Guru Peet के कार्य के लिए यह जहां हम खड़े हैं इस Guru Mandir की स्थापना की Badapa Maharaj Ji himself traveled literally around the country to spread the message of Swami Samadji and created many temples around India and also created this wonderful place called Guru Mandir here in Akkal Kod to take forward the mission of this Guru lineage. after Swami Badapa Maharaj Ji's Samadhi, his disciple Shri Gangadhana Maharaj Ji took the mission forward and he also traveled around the country, created many congregations around the country and spread the word of dharma as ordered by his Guru. Shri Badapa Maharaj Ji के आवतार समापती के पश्चाद, उनके शिश्य श्रिगंगादर Maharaj Ji इन्होंने इस कार्य को आगे बढ़ाया और विश्व भारत भर में ब्रह्मन करके धर्मकार्य का विस्तार किया. यहां पे हम यह देखते हैं, यह एक शैन कक्ष बनाया गया है, यह स्वामी समर्थ जी की स्मृति पर्त्यर्थ बनवाया गया था, क्योंकि बाड़ापा Maharaj जो थे, वो स्वामी समर्थ जी के सेवा में थे, तो रात भर स्वामी जी की वो सेवा में ततपर रहते थे, कि कभी भी स्वामी अगर नेन से जागते हैं, तो उनके सामने जागरत दिखना चाहिए, ऐसी उनकी एक इच्छा हुआ करती थी, तो जब स्वामी जी अमर्थ जी अपने कक्षा में विराजमान होते थे, तो उनके नीचे जमीन पर बैठकर बाड़ापा Maharaj उनकी सेवा करते थे, और नीद न आए, सो न जाओ, इस आशा से, अपने जो चोटी के, बालों की एक चोटी बना कर, वो उस पलंग को बान देते थे, ताकि अगर नीद भी आए, जब की आती है, तो उस दर्द से वापिस वो जाग जाएं, इस here is a, is a metaphorical place of rest, created in memory of Swami Samartha Maharaj, because Balapa Maharaj himself was in service of Swamiji for many years, and he would always sit near the bed of Swami Samaraji, while he used to take rest in the night, so that whenever if Swamiji awakens in the night, he should always find his devotee ready to be of service. So, to make sure that he himself doesn't fall asleep, Balapa Maharaj would tie a tuft of his hair to the legs of the bed, so that whenever if he felt sleepy, the pain from the pulling of the hair would wake him up, and then he would stay awake. That was the kind of devotion, that was the kind of dedicated faith, that Balapa Maharaj had in his Guru. Itini shraddha se, itini bhakti se, Balapa Maharaj ji ne Swamiji Samaraji ki sewa ki thi, और उसी sewa karayya ko dhekkar, शायद Swamiji Samaraji ji ne unko kuladhipak, इस upadhi se unka nawaza tha, और उनको इस गुरुप कर परंपरा के कार्य के लिए उनका चुनाव किया tha. Maybe that is one of the reasons that Swamiji Samaraji chose him to be the hair apparent for his lineage and to take his mission forward. All his life, Balapa Maharaj never ate a full meal. Since he took over the lineage, he completely fasted all his life, only ate a handful of peanuts or some fruits and his rule was that he would only eat one handful of peanuts in the entire day and sustain just on that. There was a lot of rigorous penance that he undertook. Similarly, Gangadhar Maharaj here also undertook a lot of rigorous penance and only ate fruits, a handful of fruits, it could be mostly grapes or some such fruit that he would eat in 24 hours period and sustain himself just on that and did rigorous penance Lord of Tapa himself to take this mission forward. अगर दोनों जो सद्गुरु जी थे, बालपा मारत जी थे, उनका एक नियम हुआ करता था, कि वो आयुशिभर उन्होंने जबसे गुरु परंबरा का कारे संभाला, तबसे कठोर तपाचरण किया, उन्होंने भोजन का पूर्णता त्याग किया था, और केवल मुठी बर पीनट्स, याने मुझफली खाकर वो अपना गुजारा किया करते थे, कठोर तपाचरन से जीवन उन्होंने वेतित किया, अनेकों गंटों तक वो ध्यान में मगन रहते थे और अन्नका त्याग पूरी तरह से किया था, इतनी कठोर तपाचरन करके उन्ह उन्होंने इस गुरुपीठ का ये कार्य आगे बढ़ाया उनके पस्चाद गंगादर महाराजी ने भी कठोर तपाचरन की इस परमपरा को आगे शुरू रखा और उसी तपाचरन के परमपरा से उन्होंने भी अन्नका त्याक किया था और केवल मुठी पर फल खाकर या जैस अग्धा भक्ती नित्य ध्यान मगन रहना यहीं उनके दिन चर्या हुआ करती थी और इस तपाचरन के ही माध्यम से इस गुरुपीठ का कार आगे बढ़े ऐसी इन सारे गुरुओं की एक एक टीचिंग है एक हमको शिक्षा उनकी उनके तरफ से ये मिली है और श्री गंग चादिश इस पदपर उनका नियुक्ति की गई तो यहां पर आप देखेंगे यह गर्बग्रह जो है अंदर यहां पर बालपा महराज जी की समाधी है और यहां पर दाइन दरफ परमसद्गुरु जी की तस्वीर लगी है उसके नीचे जो है वो गुरुपीठ है वही अना वाइदिक तत्व ज्यान और स्वामी समर्थ गुरु परमपरा के जो तत्व ज्यान है उनका सारा स्वरूप पंच्छादन मार्ग और अग्ले होतर की संदेश विश्व को दिया है इन here in the sanctum sanctorum you can see the samadhi or the final resting place of बालपा महराज and on the left here under the photograph of परमसद्गुरु you can see the गुरु प इस वेरी गुरु पिथम परमसद्गुरु गेव फिफफोल पाथ और अगने होतरा to the world which is the gist of all the Vedic philosophy and the teachings of the Swami Samad lineage so from here from this small little monastery in the small little town of Akkal Kod in a ruler part of India the mission that was started for global revival was initiated from this very place a called recovered जैसे छोटे गुराव में एक इस छोटे मठ से भरत जैसे एक देश से जो कार्य आज 165 वर्ष पूर शुरू हुआ 165 वर्ष पूर शुरू हुआ वाज विशव भन में फहला है विश्व का कल्यान होए समस्थ मानों मातर का कल्यान होए समस्त जीवों का कल्यान हुए यह जो इश्वरी इच्छा को पूरा करने के लिए गुरुपर्म पर यहां आवतरित हुई उस कारे को आज विश्वभर में अग्ने अतर वचारक आगे लेके जा रहे हैं And Swami Samart himself never said that he where he came from where what was his name. Everything that is known about him is known by the messages that he gave and all the devotees spread for and wide all over the world. Today come to Akkal Quote seeking Darshan of the holy master. स्वामी समर्द जी के बारे में जितनी भी उनकी जो निज जानकारी है उनके बारे में जो प्रक्तिकत जानकारी है वो उनके शिशों के माध्यम से उनके प्रश्ण उत्तर के माध्यम से जो समझ में उतनी ही है स्वामी समर्द ये नाम भी शिशों ने उनको दिया उन्होंने क और इसी कामना को परमसद गूरों ने कहा कि समस्त भूमंडल पर कल्यानकारी एक जीवन प्रस्थाफित होवे साथी में सभी समस्त जीवों का कल्यान होवे यही हमाली जीवन कामना है यही जीवन का उद्देश है इसी जीवन उद्देश को लेकर इन गूरों ने आज तक 160-160 किया और इस धर्मकाले को विश्वभर में आज पहलाया है, keeping the same thought, keeping the same mission in mind that Swami Samadji initiated, every guru after him took the work forward and Param Satguru says that to create a place, a world that is in harmony, that is in peace, to create healing for humanity, to create wellness and well-being for the entire planet is our only mission and only purpose of life and that purpose they followed rigorously for their entire life period. Param Satguru himself spent years and years in penance, from the age of six he began rigorous fasting, rigorous penances to the day he finally left his body. So here is this guru tradition that has been working towards global revival for the last 165 odd years. One more I think I would say that Swami Samadji like showed the indication of the coming Agnihotra time. Param Satguru then revealed this Agnihotra message to the world. And there is a Vedic, there is a Gita hymn that basically suggests the whole purpose of this mission. It is ये ये अजिने आजिने आजिए आर्फात कर्मनोन ने तरह लोकोयम कर्म बंदना हा, तदर्थ कर्म कांते ये मुक्त संगा समाचर्चर, गीता का ये श्लोग जो है, जिसमें इस गुरु परमपरा की जो भी ये कार्यप्रनाली है, उसको संग्शिप्त में आप देख स्पा कर और यद्यकर्म के आचरन के मध्यम से मुक्त होकर अनन्दी सुखी परिपूर जीवन का अनुभव कर though Lord Krishna in this hymn says that Yajna और Agnihotra is a path towards oneness, a path towards light and path towards a fulfilled happy life so everyone should perform Agnihotra daily and experience what truly free, truly blissful life is so we followers and disciples of Param Sadguru have always felt that his message is for freeing people from the bonds of ignorance, from the bonds of generations of a template driven life and towards a fulfilled happy free life Param Sadguru के जितने भी निज अनुयाई हैं, जितने भी भक्त हैं, वो जे समझते हैं, वो जानते हैं यह परम Sadguru का जो संदेश है, वो मुक्त जीवन, सच्छन्दी जीवन के ओर ले जाने का है, आनंद के ओर ले जाने का है और युगान युग से जो मानव समाज के प्रशन हैं, जितने भी बंधन मानव समाज पर हम सने स्वयम लगाए हैं, उन सब को हटा कर, उस कलको को दूर करके एक प्रकाश का मारगा दिखाने का है, एक मुक्ती का मारगा दिखाने का है, इस प्रकार से हम जानते हैं और यही इस गुरु परंपरा की विश्यष्टा है विश्वभर में आज यह धर्मकार्य चल रहा है इसी पवित्रस्थान से शुरू हुआ है और इसी पवित्रस्थान से आज भी उसको प्रेणा शक्ति उर्जा मिलती है तो इसका दर्शन करने का देव दुरलप आज हमको सं किल बुछ विट्रस करने से प्रेण मिलती है विश्वेड का बॉतर सी खर्म, किशर ऐसी अल्शन करते है फिद्च भी विश्वट subtitle से जीयर अटेवित्ड डहें से उप्रेण और निखमों है तो कि एसे आज का प्र volcanoes के पेड़या में तो किए सभीक का दे किए इस scissors गुरू पीठ का मैं आपको सबको दर्शन कराऊंगा थोड़ी जानकारी भी इसके बारे में मैं जितने दे पाया हूं तिने दी है आज और शायद मैंने ये एक शायद ये चीज बतानी रहे गई कि यहाँ पर ये गंगादर महराज जी की समाधी की जगह है और यहाँ पर श् प्रूंपरा का प्रारंब हुआ है यहाँ इस दिन पर इस इन पवित्र पादुकाओं का दर्शन लेकर हम इस सत्र का अंत करेंगे और उसी श्लोक का यहां पर उच्छार करेंगे इस श्लोक के मध्यम से स्री स्वामी समर्त महराज जी ने अपने शुष्यों को आशिरवाद दिया था So we will take darshans of the holy padukas here and finish the session by chanting of the same hymn that Swami स्वामी समर्त महराज himself chanted as benevolence and grace to his disciples O mananyaschintayantomam yejanah pariupasate teshaam nitya viyukhtanam yogakshemam vaham yaham O mananyaschintayantomam yejanah pariupasate teshaam nitya viyukhtanam yogakshemam vaham yaham O mananyaschintayantomam yejanah pariupasate teshaam nitya viyukhtanam yogakshemam vaham yaham Dhan Tavadu Tachintana Shri Guru Devadat Tisami Samartha Maha Raja Kee Jai